इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह बैक्टीरिया को बढ़ने से रोकता है और लालिमा, खुजली और सूजन से राहत दिलाने में मदद करता है। Epidrops DMI Drop का इस्तेमाल डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधी में केवल प्रभावित आंख में किया जाना है। इस दवा का इस्तेमाल करने से पहले अपने हाथों को धुएं। यह सलाह दी जाती है कि उप्योग से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। बहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़े और इलाज का कोस पूरा खत्म करें। दवा बहुत जल्द बंद करने से इंफेक्शन वापस हो सकते हैं या बिगर सकते हैं। सबसे सामान्य साइड इफेक्ट में एप्लीकेशन साइड पर परेशानी और इरिटेशन शामिल हैं। अगर यह साइड इफेक्ट लंबे समय तक बना रहता है तो अपने डॉक्टर को सूचित करें। अपने कान, नाक या मूँ के साथ अचानक संपर्क में आने पर इसे तुरंत पानी से धोलें। यदि आपको इस दवा के किसी भी इंग्रीडियन्ट से अलजी है या यदि आपको यह अन्य दवा ले रहे हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। इस दवा का इस्तिमाल करने के बाद गाड़ी या भारी मशीनरी न चलाएं क्योंकि इससे आखों की रोश्नी धुंदली हो सकती है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।